अब जो सबसे common issue रहता है हर एक photographer के साथ को यह है कि हम कैसे amazing और at the same time unique photos निकाले अपने camera या even अपने smartphone camera से अब इस वीडियो में मैं एक ऐसी technique share करने वाला हूँ जो हम सबके सामने होती है आप इसे कही लोग यूज़ कर रहे होगे बड़ आप शायद aware नहीं होगे कि इस technique को यूज़ करके आप कुछ extraordinary photos निकाल सकते हो मेरा जो best work रहा है वो इस technique को ही यूज़ करके कुछ selected images मेरी हैं उन best photos में और मैं जिस technique की बात कर रहा हूँ वो है including a human element अब अगर आप मेरे चैनल पर regular viewer हो आपने देखा होगा जो भी मैं samples दिखा हो तो उन में से काफी images में जैसा आप यहां देख सकते हो human element का एक बहुत important role रहता है अब इसको आप कहां कब और कैसे use कर सकते हो वो मैं इस sunrise, reflection, shadows, बहुत अची building दिखी, कुछ monument दिखा, अब mostly हम क्या करते हैं सिरफ उस frame की photo ले लेते हैं but अगर आप वहां ही उसी frame में wait करो या अपने friend या किसी family member को बहुत सकते हो वो as a human element उस subject बन सकते है उस frame में और उससे जो image निकलती है उसमें काफी ज्यादा improvement आता है सबसे बड़ा reason human element यूज करने का है आप अपनी जो already existing frame है उसको एक life दे देते हो आप storytelling कर सकते हो जैसे आप मैं आपको कुछ samples दिखाता हूँ यहां पे मैं डेली में यमुना घाट पर था अब यमुना घाट एक बहुत common place है हर कोई महां images निकालता है अगर आपको कुछ different image निका साथ capture करी थी burst mode में और यह वाली मुझे best लगी तो मैंने वो image निकाल ली अब human element यहां पे टालने से क्या हुआ मैं एक तो image में drama create कर रहा हूँ at the same time image में action हो रहा है तो यह blank image नहीं है कि यह कोई boat है बानी में और सिरफ उसकी photo मैंने four ground में human element दाले ताकि एक बंदा जो आप आपको दिख रहा है तो एक photo में आपको मतलब ऐसे लग रहे है कोई एक action को freeze किया गया और यह अगर human element नहीं होता तो शायद यह possible नहीं हो पाता अब यह बाद यह और फोटो है यह मैंने इंडिया गेट में ली थी अगें इंडिया गेट एक ऐसा subject है जिसकी करोड़ो images हों तो उस movement को उस action को मैंने capture करा इंडिया गेट को background में रखके अब यहां पर एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा जब आप ऐसी photos ले रहे हो f1.8 f2.8 नहीं चलेगा आपको चाहिए depth of field कि इंडिया गेट भी focus में देखे परागे subject भी तो comment करके बदाना इस तरह की photo में photos अब यहां पर बहुत अच्छा reflection है बट सिरफ reflection की photo लेके मैं क्या करूंगा मैंने वेट करा को human element एंटर करेंगे और वहां पर इस हिसाब से मैंने अपना frame बना रखा था इसमें एक बहुत important composition रूल आएगा अगर आपने मेरी पुरानी वीडियो देखी है fishing technique की तो यहां प मैं आपको दिखाता हुए नहीं अब यह आप दिखोए मेरी mobile से क्लिक की हो फोटो है और इस image को मैंने कैसे amazing बनाया बहुत simple है मैंको यह frame बिला symmetrical frame मैंने बनाया जो हमारा composition rule है जो मैंने composition की वीडियो में बताया हुए so frame मैंने बना लिया अब नीचे जो आप देख रहे हो जो arch बना हुए जो एक area है steers से उतर दे वहाँ पर एक human element है जो फोटो ले रहे हैं अब वो है मेरे यहाँ पर human element जो इसमें एक जान डाल रहे है इस photo में अगर यह नहीं होते तो बहुत simple photo था जो बहुत लोग आपे capture कर सकते हैं बट एक और important चीज जिसके लिए मैं आपको फोटो दिखा दो यह बली आप फोटो देखो अब इस photo में human element का जो importance है वो है scale दिखाना scale दिखाने से मतलब है जब एक let's suppose आप यहाँ पर दरवाजा देख सकते हो एक दरवाजा जिसके तरू हम आते हैं जाते हैं अब normally अगर मैं सिरफ यह photo लेता तो आपको शायद पदा इस फीट उंचा दरवाजा है तो यह आपको scale बताता है similarly आप यह बली फोटो देखो यहाँ पे भी एक photographer action में है वो एक ऐसा लग रहा है भागते हुए वो कुछ कोई skate मार रहा है पर यह actually photo ले रहे थे हैं यह यह मैंने frame बनाया उसके बाद यहाँ पे आप देखो यह Delhi की photo zebra crossing का यहाँ पर प्रेक्टिस कर रहे थे लोग 26 जानवरी की अब वहाँ पर मैंने क्या करा मैंने बेट करा वो cross करेंगे जैसी human elements और उन human elements को रखते हुए मैंने contrast image बनाया और इसको मैंने black and white में convert कर दिया अब इसी तरह आप यह वाली photo देखो यहाँ मैंने intentionally shutter speed slow कर दिया थ ताकि birds का slow motion movement आ सके अब सिरफ मैं अगर birds को रखता तो बहुत simple सा shot होता तो मैंने क्या करा पीच में human element आया जिनकी board थी वहाँ पर खड़ा हुआ और मैंने wait करा वो जब वहाँ पर आया तब मैंने photo ली अब इस image को अगर आप देखोगे तो एक story बनती है कि कोई एक बंदा खड़ा जो थोड़ा lonely है उस तरह से और वो birds का slow motion वाला effect आ रहा है पर editing मैंने उसे साब से दिया है कि यह बहुत dramatic और at the same time बहुत interesting shot बन जाता है अब यहां पर मैं आपको दो silhouette photos दिखाऊंगा जहां बहुत amazing sky का color है पर मैंने यहां पर intentionally silhouette बनाया क्योंकि आप देखो कि दोन आप एरिया दिखता है जिसको हम silhouette बोलते हैं और वही इस photo में जान एट कर रहा है अगर वह नहीं होते हैं बहुत simple shot निकलता अब एक shot में यहां पर क्या है कि यह story मैं पहले भी बता चुब हूँ हस्बेंड बाग करते हुआ रहे थे वह बच्चा रो रहा था तो एक parent दू कुछ एरिया में लोग खड़े हुए है और मेरा एक shot है जो एक अच्छे sunset के साथ निकल के आ रहा है जहां मैं कुछ interesting action दिखा पा रहा हूं लास्ट में यह वाला photo देखते हैं यह बहाई temple है टेली में lotus temple वहाँ पे again reflection तो मुझे मिल रहा था बहाँ अच्छा shot था बट उसक जब मैं photo को देख रहा हूं तो मुझे लग रहा है कुछ movement हो रहा था कुछ action हो रहा था जिसको मैंने freeze कर रहा है तो कहने का summary मेरा यह यह human element को add करने से आप एक scene में scale दिखा सकते हो आप storytelling कर सकते हो और आप human element की motion को freeze करके like जब आपके फोटो देखेगा ऐसा लगेगा कि street photography में या even travel photos में भी यह जो technique है इसको use करके कुछ amazing images निकाल सकते हो तो अगर आप कोई video useful लगी किसी तरह आपको improve कर सकती है as a photographer तो मुझे comment करके बताना और इस video को like कर देना, the target for this video is 4000 likes, let's see कि कितने लोग उस target को achieve कर बाबाते हैं, so I'll see you in the next video, इसी तरह interesting topics से साथ, till then take care and keep clicking झाला कर झाला कर झाला कर झाला कर एंफ िदकी कोई राला कर झाला कर झाला कर झाला कर झाला कर जो लोग जदाए था तक झाला कर वाफने बाहे हैं, so I want to go back to the room.